जो नारा लगा रहा है ना, उन लोगों को तो टांग के पुलिस को मारना चाहिए। मैं Bihar Police से अपील करूंगा, लोगों से कहूंगा कि कोतवाली थाना प्रभारी से मैं कहूंगा कि आप खोजिए, निकलिए, और ये जो सनकी जिसको लोग बता रहे हैं ना, उसको उल्टा लटका के टांगिए और ये सबको पाकिस्तान भेजिए। गूगल पे भी जाके मारिए Atik Ahmad, तो विकिपीडिया जो निकलेगा उसमें देखिएगा कुख्यात अपराधी लिखा हुआ है। आप जाकर मारिए Atik Ahmad, जैसे ही मारिएगा गूगल पे तो आएगा, उसमें लिखा जाएगा कि कुख्यात योगी आदित्यनाथ जो, जो, जो काम कर दिया उत्तर प्रदेश के लिए, और भी मुख्यमंत्रियों ने काम नहीं किया। सबसे बड़ा राज्य है पूरे देश का सबसे बड़ा राज्य है, सबसे ज़्यादा विधानसभा सीट है वहाँ पे, सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट है। उस उत्तर प्रदेश को जहाँ पे माफियाओं का राज था, उस उत्तर प्रदेश को बाबा आदित्य योगी नाथ जो है वो सुधारने का काम।
प्रयागराज से सीधा हम पहुंच चुके हैं पटना, और पटना का यह गांधी मैदान का इलाका है। और Atik Ahmad ko lekar लगातार आप रिपोर्ट देख रहे थे, मैंने प्रयागराज जाकर भी दिखाया, लेकिन पटना से खबर आता है, जहां की पटना बिहार की राजधानी है पटना, वहां से खबर आता है कि jama masjid स्टेशन के बगल से कुछ लोग जो है नमाज पढ़कर निकलते हैं और Atik Ahmad अमर रहे, Atik Ahmad Shahid hua है, ऐसा नारा लगाया गया, वो भी पटना बीच चौराहे पर स्टेशन के सामने। आखिर ये नारा जो है वो बिहार के लिए कितना अच्छा है और देश के हित के लिए कितना अच्छा है, हम जानने का प्रयास करेंगे। हमारे साथ प्रसिद्ध पत्रकार जो है विशाल चौहान जी हैं, पटना से हैं। सबसे पहले आपका स्वागत करना चाहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस काबिल समझा कि मुझे अपने प्लेटफॉर्म पे आप बुलाए हैं।
जी विशाल जी, सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि पटना जो कि इतना मशहूर जगह है और बिहार का राजधानी है, और यहाँ पे जुम्मे का नमाज जो है ये रमज़ान का अंतिम नमाज पढ़ा जाता है, और उस समय ये Atik Ahmad Mafia जो है इतना बड़ा जो है उस पर मुकदमा चल रहा है, सौ सौ मुकदमे दायर हैं, और उन उसके लिए जो है कुछ मौलवी लोग जो आते हैं सामने आकर शहीद रहे अमर रहे ऐसा नारा लगा रहे हैं, तो ये बिहार के लिए कितना फ़ायदा है और देश के हित में कितना अच्छा है?
बिल्कुल सही कहा आपने, अदा करने का न ये बिहार के लिए फ़ायदा है और न देश के हित के लिए फ़ायदा है, बिल्कुल भी ये जो है ना ये घाटे का ही है, कहीं से कोई फ़ायदा नहीं। पहले मैं आपको बात बताऊं कि आप गूगल पे भी जाके मारिए Atik Ahmad, तो विकिपीडिया जो निकलेगा उसमें देखिएगा कुख्यात अपराधी लिखा हुआ है। आप जाकर मारिए Atik Ahmad, जैसे ही मारिएगा गूगल पे तो आएगा, उसमें लिखा जाएगा कि कुख्यात अपराधी, उसके बाद नीचे लिखा हुआ होगा लोकसभा सांसद। तो आप समझ सकते हैं जब गूगल कह रहा है कि कुख्यात अपराधी है और उसके बाद लोग जो है ये मुसलमान पटना का, कल जुमे की नमाज अदा की गई थी, रमज़ान का महीना चल रहा था, आज ईद है, और ऐसे में जब ईद वहाँ जब नमाज अदा करने को जब मुस्लिम भाई जब निकले, देखिए मैं भी क्या बोला, मुस्लिम भाई बोला, समझिएगा, उनके प्रति भी मुझे सहानुभूति है, हमदर्दी है, प्रेम है, सब कुछ है, हिंदू मुस्लिम भाई भाई है, सब कुछ। ये जो नारा शुरू से जो होते आया है उसे भी मैं फॉलो करता हूँ। लेकिन ये लोग में क्या है, ये लोग बिल्कुल भी कट्टरवादी होता है। ये बताइए, उसकी हत्या की गई है, वो कोई गांधी विचारधारा का नहीं था, वो आपराधिक था। अपराधी को जिस तरह से पुलिस कस्टडी में हत्या की गई है, हालांकि पुलिस ने जो हत्या करके जो भाग रहे थे उन्हें गिरफ्तार भी किया गया है। लेकिन जो पटना में जो नारा लगा है कि Atik Ahmad अमर रहे, ये बिल्कुल भी दुर्भाग्यपूर्ण है और बिल्कुल भी निंदनीय है और गलत है। इससे यह पता चलता है कि लोगों की मानसिकता क्या है। लोग जो है आ, अपना आका यानी कि अपना मालिक, अपना जो फॉलो, जिसको फॉलो कर रहे हैं वो Mafia है, वो अपराधी है, वो कुख्यात है। समझिए कि हमारा देश कहाँ है। और चाहे आपने जो कहा कि बिहार और देश के लिए हित की, कहीं से भी ये हित के लिए नहीं है, ये सिवाय नुकसान का है। ये मुस्लिम भाइयों के पता नहीं अंदर क्या चला गया है और ये जातिवाद का एक रंग ले लिया गया है। वो ये नहीं देखते हैं कि सामने वाला जो अपराधी है आ, वो क्या है। मैं फिर से आपको बता दूं कि अपराधी का या कुख्यात का कोई जात नहीं होता है। वो हिंदू है या मुसलमान है, वो बात की बात है, पहले वो अपराधी है और अपराधियों के साथ वही करना चाहिए जो हर अपराधी के साथ करना चाहिए। ना हमें मुसलमान देखना है, ना हमें हिंदू देखना है, सिर्फ एक चीज़ देखना है, वो अपराधी है। और Atik Ahmad अपराधी था और अगर ऐसा Patna में नारा लगा है जो बीते दिनों जुम्मे की नमाज के बाद लगा है, बिल्कुल भी गलत है।
और अभी तक ऐसे व्यक्ति पर कानूनी जो है पुलिस प्रशासन अभी तक पकड़ नहीं पाई है उसको, अभी भी वो फरार है।
किसका सरकार है बिहार में? बिहार में महागठबंधन की सरकार है और महागठबंधन की सरकार यानी आरजेडी की सरकार एम वाई समीकरण पे चलती है, मुस्लिम यादव ये दोनों के वोट से पड़ती है।
महागठबंधन की सरकार है,
तो समझ सकते हैं कि बिहार में किसका राज चल रहा है।
मतलब मुस्लिम है तो आप कुछ भी कर देंगे,
यही हो ही रहा है। ये आप देखिए ना कि क्या हो रहा है।
मतलब यादव है तो हम कुछ भी करेंगे।
यादव की बात अलग है, लेकिन आप देखिए कि यहाँ एक आखिर ये बताइए कि सबसे पौष इलाका राजधानी Patna का आ, स्टेशन आता है कोतवाली थाना क्षेत्र के, वहाँ पे आ, कितनी भीड़ रहती है। ऐसे में चंद मुसलमान मिलकर अतीक अहमद अमर रहे के नारा लगा रहे हैं और ये भी कह रहे हैं साथ ही साथ कि योगी, योगी सरकार मुर्दाबाद। अरे मूर्ख, योगी सरकार ने जो कर दिया है ना वो कोई नहीं देखेगा। वो क्या किए हैं पूरे उत्तर प्रदेश को उन्होंने सुधारने का काम किया है।
अरे योगी तक ही सीमित नहीं है, देश के प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी हैं उनका क्या हाथ है इसमें? Mafia को वो तो यूपी सरकार के अंडर में आता है, थोड़े ना ये नरेंद्र मोदी जी ऐसा भेजे थे कि हाँ, तो इसमें इसमें मोदी जी का क्या योगदान है?
नहीं, नारा लगाया गया है योगी सरकार मुर्दाबाद। योगी की ये मोदी जी कहने का मतलब बीजेपी का सरकार है जिसको लेकर उन्हें टारगेट किया गया है। आखिर उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है और उसका जो मुख्यमंत्री है ये बीजेपी के ही योगी आदित्यनाथ जी है और उसके बाद जो है लगातार बीजेपी को घेरने का काम किया जा रहा है। लेकिन मैं फिर से ये कहूँगा कि अपराधियों का कोई जाति नहीं होता है। मैं मुसलमान भाइयों को समझाना चाहूँगा कि समझिए, आप लोग जो है जाति वाला काम कर रहे हैं ना, बिल्कुल भी गलत है, निंदनीय है। Atik Ahmad कौन था इसके बारे में आप लोग जानिए, तब नारा लगाइए, तब विचार कीजिए। योगी आदित्यनाथ जो, जो, जो काम कर दिया उत्तर प्रदेश के लिए, और भी मुख्यमंत्रियों ने काम नहीं किया। सबसे बड़ा राज्य है, पूरे देश का सबसे बड़ा राज्य है, सबसे ज़्यादा विधानसभा सीट है वहाँ पे, सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट है। उस उत्तर प्रदेश को जहाँ पे माफियाओं का राज था, उस उत्तर प्रदेश को बाबा आदित्य योगी नाथ जो है वो सुधारने का काम कर रहे हैं। और आ, हालांकि इस जब हत्या की गई है अ, Atik Ahmad की, उसमें सरकार की कोई संलिप्तता नहीं है, ये सब लोगों ने देखा है, आपने भी देखा है, आप प्रयागराज गए होंगे तो आपने जब रिपोर्टिंग की,
ये तो ये तो सारा चीज न्यूज़ पे आ रहा है ना, स्पष्ट देखा जा रहा है कि मीडिया बन के जो है
हाँ, तो फिर आखिर फिर आखिर ये योगी सरकार को क्यों घेरा जा रहा है? आखिर आप देखिए कि लाइव
सर, अरे तो कुछ लोगों की जो मानसिकता है डायरेक्ट वो।
तो वही तो बदलनी है, वही तो बदलनी है बंधु, लोगों की मानसिकता के तो ही बदलनी है, लोगों की सोच को बदलनी है, लोगों को बिहार के जो भारत के जो भी जहाँ के लोग हैं उसे जातिवाद से उठने की चीज़ है।
अच्छा, ये बिहार के लोगों को क्या लेना देना, बिहार के लोगों को ऐसा कमेंटमेंट करने का क्या जरूरत?
जात जात है ना, आखिर मुस्लिम मुस्लिम भाई भाई होता है, वो देश के किसी भी कोना में हो और बिहार के किसी भी कोने होता ही है।
तो मतलब पाकिस्तान, इसका मतलब पाकिस्तान, इसका मतलब पाकिस्तान,
आखिर भारत में अच्छी बताइए, भारत में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगा है, Atik Ahmad जिंदाबाद का नहीं लगा, लग ही रहा है।
तो ऐसे लोगों के साथ क्या होना चाहिए? ऐसे लोगों के साथ
ऐसे लोगों को सीधे मारना चाहिए, तड़ीपार करना चाहिए। जो कह रहा है कि पाकिस्तान जिंदाबाद है, उन लोग के मारते मारते पाकिस्तान भेजना चाहिए, बॉर्डर पार कर देना चाहिए। सही बोल रहे हैं ना? एकदम सही हम बोल रहे हैं, एकदम गलत लोग जो है जान गया। और ये हमारा दुर्भाग्य है, ये हमारा दुर्भाग्य है कि हम उस देश में हैं जहाँ पर क्रिमिनलों को जिंदाबाद का नारा लगाया जाता है।
शहीद बताया जा रहा,
किस हिसाब से सही, मुझे हंसी आती है। और उसके बाद सुनिए ना, अभी और आपको अपडेट बता दें कि उसको आ, मुस्लिम जो परिवार के जो लोग हैं वहाँ पे कुछ लोग से जब मीडिया गई थी, पूछने गई थी, तो उस व्यक्ति को दर्शाया गया कि वो मानसिक रूप से विक्षिप्त है, पागल है, सनकी है। और उस सनकी दुनिया को पागल बना रहा है,
लेकिन वो पागल है, लेकिन उसके पीछे जो भीड़ है, अरे उसके पीछे जो भीड़ है वो तो पागल नहीं है,
वही ना करे, दुनिया को पागल बनाया जा रहा है, बरगलाया जा रहा है, एक टारगेट के तहत ही काम किया जा रहा है। और जिस तरह से देखिए, ये हम मुस्लिम भाई लोग से अपील करेंगे कि लोग समझे, अपराधियों का कोई जाति धर्म नहीं होता है। अपराधी है तो उसका इनकाउंटर भी होना चाहिए, उसको मर्डर भी होना चाहिए। कसाव कसाव के तो हम लोग इतना दिन रख के झूठो ना दाल भात खिला रहे थे, ब्रेकफास्ट लंच और डिनर दे रहे थे सालों भर बैठा के। फांसी देना था ना तो इतना देरी से क्यों किए? आखिर Atik Ahmad के साथ भी फांसी होता, यही होता ना, क्योंकि बहुत सारे पूर्व में उनके मामले थे, आ, हत्या का भी आरोप है। तो जो हुआ बिल्कुल भी सही हुआ। अपराधियों का एक ही जगह है, वह है नर्क, नर्क, नर्क।
नर्क। लेकिन ऐसे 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 अपराधियों को क्या होगा जो अपराधी दिन दहाड़े
बिल्कुल बिल्कुल। अरे जो नारा लगा रहा है ना, उन लोगों को तो टांग के पुलिस को मारना चाहिए। मैं Bihar Police से अपील करूंगा, लोगों से कहूंगा कि कोतवाली थाना प्रभारी से मैं कहूंगा कि आप खोजिए, निकलिए, और ये जो सनकी जिसको लोग बता रहे हैं ना, उसको उल्टा लटका के टांगिए और ये सबको पाकिस्तान भेजिए।
इसे को पाकिस्तान भेजिए,
एकदम इस सबको भारत में रहने का कोई अधिकार नहीं है। इस सबको जितना जल्दी हो सके तुरंत पाकिस्तान का वीज़ा दीजिए, और जब अपने पैसा से दीजिए, हम कहते हैं कि अपने पासपोर्ट बजवाइए, वीज़ा बनवाइए, और इस सबको सीधे तड़ी पार कीजिए और सीधे पाकिस्तान के जो है ना बॉर्डर के पास छोड़ के आइए, खुद से छोड़ के आइए। मैं बिहार सरकार से अपील करूंगा और भारत सरकार से अपील करूंगा, क्यों पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा दे रहा है, क्यों लोग यहाँ का इस तरह से हवा बना रहा है? अरे पाकिस्तान में रहना जाओ ना यार, ये प्रजातंत्र है, यहाँ लोग जो है ना अब इसका मिसयूज कर रहा है। हम आज़ाद भारत कहने के लोग हैं, लेकिन आज भी हम गुलामी की ज़िंदगी जी रहे हैं। आप सोचिए, आज़ाद भारत में जहाँ पे क्रिमिनल को हम लोग जो है जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं, मतलब कि बोलने में टैक्स नहीं लगता है तो कुछ बोल देंगे, इस चमड़ी से जो जुबान है कुछ बोल देंगे। तो समझिए कि हमारा देश कहाँ जा रहा है। हमारा देश जो है लोकतंत्र खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में बिल्कुल भी।
ऐसे लोगों का तो जीभ खींच लेना चाहिए।
जीव एकदम खींच लेना चाहिए, जला देना चाहिए ऐसे लोगों को। ऐसे लोगों को तो पहले कहना चाहिए कि इनकाउंटर मार, इनकाउंटर कर देना चाहिए, पुलिस गिरफ्तारी ना करे, साइड में ले जाके उड़ा दे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको समय देने के लिए। बाकी आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के माध्यम से कमेंट में ज़रूर बताएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा।
धन्यवाद आपका भी।